अगर आपके YouTube चैनल पे जीरो Subscriber है, जीरो व्यूज है, ऐसे में आपको अपने YouTube चैनल पे किस तरह से Subscriber को लाने पड़ेंगे और किस तरह से व्यूज लाने पड़ेंगे, वही इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। कई सारे यूट्यूबर परेशान हो जाते हैं और उनको समझ नहीं आता कि मैं अब स्टार्टिंग कैसे करूं। आपको मैं अपना रियल एक्सपीरियंस बताने वाला हूं, क्योंकि मैंने YouTube पे तीन से चार साल हो चुके हैं और मैं यहाँ पे एक चैनल नहीं, दो चैनल नहीं, तीन से ज़्यादा चैनल रन करता हूं। आप देख सकते हो ये मेरा मेन चैनल है, उसके बाद मेरा दूसरा चैनल इसरार इंजीनियर है। इनके जितने भी एक्सपीरियंस है मेरे साथ वो मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आपको स्टार्ट करना चाहिए। कई सारे यूट्यूबर स्टार्टिंग में ही काफ़ी बड़ी मिस्टेक्स कर देते हैं, जिनके उनके चैनल पे Subscriber नहीं आ पाते हैं और उन्होंने काफ़ी टाइम हो जाता है और उनके वो जो चैनल है वो Grow हो ही नहीं पाता, क्योंकि उनको समझ ही नहीं है कि उनको YouTube चैनल पे काम कैसे करना होता है। सब कुछ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, बट उससे पहले एक ही बात बोलना चाहूंगा, अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया, लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर देना, क्योंकि आपको पता है कि हम क्वालिटी वीडियो के साथ विश्वास भी देते हैं। अगर इन फ्यूचर कभी भी आपको दिक्कत आती है, चैनल Grow नहीं हो रहा है, चैनल के Subscriber नहीं बढ़ रहे हैं, चैनल पे किस तरह से काम करना चाहिए, अगर ये सब आप हमसे पूछना चाहते हैं तो आपको हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना पड़ेगा, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों बात करते हैं मेन पॉइंट की। अगर आपने आज ही अपना YouTube चैनल स्टार्ट किया है, आपके चैनल पे कोई भी व्यूज नहीं है, कोई भी Subscriber नहीं है, अब हमें अपने चैनल पे आगे क्या करना चाहिए, ये एक रियल एक्सपीरियंस है और आज तक मैं काफ़ी ज़्यादा चैनल को जो है चेक कर चुका हूं और ये काफ़ी कॉमन मिस्टेक है। कहने के लिए एक छोटा सा पॉइंट है बट ये काफ़ी बड़ा है, जो कि है चैनल कस्टमाइजेशन। दोस्तों अगर आपने अपना YouTube चैनल बना लिया है, ऐसे में अब उसको सजावट करना भी जरूरी है। कुछ फंक्शन ऐसे होते हैं जो इनेबल करने पड़ते हैं, कुछ फंक्शंस ऐसे होते हैं जिनको ऑफ करना पड़ता है। अब ये बहुत सारे बंदे जानते हैं और बहुत सारे बंदे नहीं जानते हैं। अगर दोस्तों आप एक यूट्यूबर है और आपको कस्टमाइजेशन का तरीका, सही तरीका पता है, तो ऐसे में आपका YouTube चैनल स्टार्टिंग में ही Grow होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपको ये सब नहीं पता है तो उसके लिए मैं वीडियो बनाऊंगा, अगर आप comment करोगे। अगर comment नहीं करोगे तो मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा। बहुत सारे गलत कस्टमाइजेशन करता है जिससे कि चैनल पे भी इंपैक्ट पड़ता है, तो मैं आपको सही तरीका बता दूंगा अगर आप comment करके बताओगे। तो पहला पॉइंट यही है कि आपको सबसे पहले अपने YouTube चैनल को सही तरीके से कस्टमाइजेशन करना है। तो बात करते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। अगर आप एक क्रिएटर है, खासकर YouTube क्रिएटर है, तो आपको अपनी ऑडियंस को टारगेट करना पड़ेगा, यानी कि टारगेट योर ऑडियंस। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि इसरार भाई आप क्या बोले जा रहे हैं, हमारे तो कोई समझ में नहीं आ रहा है। दोस्तों टारगेट ऑडियंस का मतलब है कि अगर मैं यहाँ पे एक YouTube में एक टीचर हूँ, एग्जाम्पल के तौर पे मैं एक टीचर हूँ या फिर मैं एक क्रिएटर हूँ, तो मुझे अपनी ऑडियंस को टारगेट करना है, यानी कि जो जो वीडियो का टॉपिक मैं लेके आ रहा हूं वो मुझे अपनी ऐसी ऑडियंस को टारगेट करना है जिससे कि मेरी वीडियोस पे व्यूज आए, जिससे कि उनको वो वीडियोस अच्छी लगे, जिससे कि वो वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा लोग बाग देखे। यानी कि जब भी मैं वीडियोस बनाऊंगा तो मुझे अपनी ऑडियंस को सही तरीके से टारगेट करना है और इसी को बोलते हैं दोस्तों निश। यानी कि आपको सबसे पहले ये काम करना है कस्टमाइजेशन के बाद में कि आपका निश क्या है। आप गेमिंग चैनल में जाना चाहते हैं, आप यूट्यूब टिप्स में जाना चाहते हैं, आपका या फिर अर्निंग के रिगार्डिंग चैनल में जाना चाहते हैं, या आपका वन ब्लॉग्स के रिगार्डिंग है, या आपका ये यहाँ पे मतलब कह सकते हो किचन के रिगार्डिंग है, या आपका यूट्यूब चैनल किसी और के रिगार्डिंग है, वो आपको यहाँ पे निश चूज करना पड़ेगा। याद रखने वाली बात है, अगर आपने एक बार निश चूज कर लिया तो उसी पे आपको फोकस करना है, उसी पे काम करना है। ऐसा नहीं कि आज मैंने गेमिंग का कर लिया, उसके बाद साइंस एंड टेक्नोलॉजी कर ली, उसके बाद अर्निंग का चैनल बना दिया, उसके बाद नहीं चला तो मैंने व्लॉग चैनल बना दिया। ये एक काफ़ी कॉमन मिस्टेक होती है। अगर इस तरह से काम करोगे तो मैं लिख के दे सकता हूं कि आपका चैनल पूरी लाइफ में कभी भी ग्रो नहीं हो पाएगा। इसीलिए आपको जो भी कैटेगरी चूज करनी है स्टार्टिंग में वो सोच समझ के करनी है। अगर वाकई में सोच समझ के आपने कर ली और उसी के रिगार्डिंग 15, 20, 50, 100 या 200 वीडियोस डाल दी तो आपके चैनल पे ग्रो होने से कोई नहीं रोक रोक पाएगा। अब आपके दिमाग में आ रहा है कि जीरो व्यू जीरो सब्सक्राइबर कैसे लाया जाए, वो आगे वीडियो में बताऊंगा। अगर आपने ये वीडियो यहां तक देख ली है तो आगे आपको और भी ज्यादा मजा आने वाला है। दोस्तों बात करते हैं तीसरे पॉइंट के बारे में। ये है दोस्तों सीटीआर। पहले एक्चुअली में सीटीआर नहीं होता था, अब YouTube ने हमारे लिए काफी इजी कर दिया है। सीटीआर का मतलब होता है क्लिक थ्रू रेट। इसके नाम से ही पता लग रहा है कि हम क्लिक कर रहे हैं थ्रू रेट, यानी कि दोस्तों हम यहाँ पे इनडायरेक्टली थंबनेल की बात कर रहे हैं। अगर दोस्तों हमारा जो थंबनेल है अगर इस तरह से है, ये दिखाई दे रहा है, तो इस पे इतना खास व्यूज नहीं आएगा। अगर ये थंबनेल आप देखोगे तो कोई भी बंदा मजबूर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कलर ग्रेडिंग है। अगर दोस्तों आपको नहीं पता कि थंबनेल कैसे बनाते हैं और साथ में कलर ग्रेडिंग कैसे करते हैं, यानी कि अट्रैक्टिव थंबनेल कैसे बनाते हैं, यानी कि ऐसा थंबनेल जिस पे काफी लोग क्लिक करें, उसी को हम क्लिक थ्रू रेट बोलते हैं। तो अगर इस तरह की वीडियो आपको चाहिए तो ये वीडियो आप देख सकते हो, इससे आपके जो थंबनेल में जान आ जाएगी, ताकत आ जाएगी। ये थंबनेल मैंने बनाना सिखाया है, आप इससे भी बेहतर बना सकते हो अगर आपको एक बार मतलब समझ में आ गया कि थंबनेल कैसे बनाते हैं। तो इसीलिए आ, हर एक यूट्यूबर इस टाइम ये सोचता है कि मेरा क्लिक थ्रू रेट ज़्यादा से ज़्यादा रहे। अगर आपका क्लिक थ्रू रेट 10 से ऊपर जा रहा है, 15 के आसपास है, तो भाई आपकी बल्ले बल्ले और शामा शामा है। इसका मतलब है कि कोई भी बंदा अगर आपके थंबनेल को देख रहा है तो वो ज़्यादा क्लिक कर रहा है। तो यहाँ पे मैं उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आप समझ गए होंगे। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे फोर्थ पॉइंट के बारे में।
ये पॉइंट मतलब काफी लाजवाब है और ये अब तो एनालिटिक्स में भी देखने को आपको मिल जाएगा। इसको बोलते हैं रिटेन। दोस्तों आपके दिमाग में आ रहा होगा कि रिटेंशन ऐसी क्या चीज है जो इसरार भाई अब हमें समझाने वाले हैं। तो रिटेंशन का मतलब ये होता है, अगर कोई आपके चैनल पे पहली बार लैंड कर गया है और उसने आपकी एक वीडियो देख ली और एक वीडियो उसको इतनी बढ़िया लगी कि वो दूसरी वीडियो पे भी गया, दूसरी वीडियो उसको काफ़ी अच्छी लगी, वो तीसरी वीडियो पे गया, इसका मतलब वो बंदा रिटेन हो गया। इसका मतलब एक ही बंदा आपके चैनल पे कई कई वीडियो देख के जा रहा है, इसका मतलब यह है कि वो वॉच टाइम आपके चैनल पे देख के जा रहा है। सिंपल भाषा में बोले, एक वीडियो पे आया और भी वीडियो देख के जा रहा है, यानी कि वॉच टाइम दे के जा रहा है, साथ में व्यूज भी दे के जा रहा है। अगर किसी भी वीडियोस पे वॉच टाइम ज़्यादा आता है तो YouTube उसको रिकमेंडेशन में ज़्यादा भेजता है। ऐसे में हमारी YouTube चैनल की जो वीडियोस है वो वायरल होती रहती है आराम आराम से, और कई बार तो हमारी वीडियो अचानक से वायरल हो जाती है। उसका कमाल है ऑडियंस रिटेंशन का। अभी मैं बोलता हूँ कि स्टार्टिंग फेज में आपको जो वीडियो बनानी चाहिए काफ़ी लंबी बनानी चाहिए, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो में होनी चाहिए, यानी कि जिस तरह से ट्यूटोरियल्स होते हैं इस तरह की वीडियो बनानी चाहिए। और अगर इस तरह की वीडियोस बनाएंगे तो आपके चैनल पे वॉच टाइम भी आएगा, Subscriber भी आएंगे और व्यूज़ भी आएंगे। दोस्तों बात करने वाले हैं पांचवें पॉइंट के बारे में। ये सुनना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है। दोस्तों न्यू क्रिएटर काफ़ी सारी मिस्टेक्स करते हैं और स्टार्टिंग में मैं भी ये मिस्टेक करता था। दोस्तों ये है कॉपी पेस्ट, यानी कि जो वीडियो हम देख रहे हैं और उसी के हिसाब से वीडियो बना देना, that is a called copy paste. यानी कि कहीं से आपको इन्फॉर्मेशन मिली, वही इन्फॉर्मेशन सेम टिकटॉक अपने चैनल पे डाल दी, इसका मतलब है आपकी जो वीडियोस है वो वैल्यूबल नहीं है। नए क्रिएटर के अंदर एक बात जरूर होनी चाहिए कि दूसरे से जो आइडियाज़ है वो कॉपी कर सकते हैं, दूसरा किस हिसाब से वीडियोस में बोल रहा है, क्या-क्या टॉपिक उसने कवर करे हैं, उस हिसाब से आप उनके आइडियाज़ को कॉपी करो। बट जब अपनी वीडियोस आप बनाते हो उसमें प्लस माइनस करके वीडियोस बनाने चाहिए, यानी कि जो इन्फॉर्मेशन जो आपने YouTube पे देखी है या किसी वेबसाइट पे इन्फॉर्मेशन देखी है उससे काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन और काफ़ी अच्छे से स्किल्स होने चाहिए, यानी कि बोलने का तरीका काफ़ी अच्छी होना चाहिए, यानी कि आपको कुछ ना कुछ उसमें ऐड ऑन करना चाहिए, अपनी तरफ से कुछ अच्छा एफर्ट डालना चाहिए। इसी वजह से आपका जो YouTube के चैनल की जो वीडियोस है वो अच्छी भी बनेगी और दूसरे को ये भी नहीं लगेगा कि ये बंदा कॉपी करता है। आपके व्यूअर को कभी भी ये फील नहीं आना चाहिए कि जो वीडियो वो देख रहा है कि वो ऑलरेडी किसी और चैनल पे भी देख चुका है। अगर इस तरह की इंफॉर्मेशन आप लोगे, कॉपी पेस्ट करोगे ओनली, तो आपका YouTube चैनल वाकई में डूब जाएगा। ये कई सारे पॉइंट मैंने आपको बताए हैं जो कि इनिशियल फेज में आपको स्टार्ट आ, कर देने चाहिए और ध्यान रखना चाहिए। एक बात आपको क्लियर कर देता हूं कि बहुत सारे बंदे बोलते हैं कि इसरार भाई हमें वीडियो को शेयर करना चाहिए या नहीं, हमारे चैनल पे जीरो व्यूज है, जीरो Subscriber है, अब क्या करें। मैं आपको यहाँ पे एक ही बात बोलना चाहूंगा कि आपके चैनल पे कई सारी वीडियोस अपलोड होनी चाहिए, उसके बाद आपको ग्रुप में शेयर करना चाहिए। याद रखने वाली बात है कि आपको ऐसा नहीं कि किसी को भी सेंड कर दी, ग्रुप्स बने होते हैं। अगर आपका चैनल गेमिंग का है तो फेसबुक पे जाइए, या फिर आप बहुत सारे जो चैनल है वो टेलीग्राम पे भी मिल जाएंगे, वहाँ पे सर्च कर सकते हैं। अगर आपका यूट्यूब टिप्स के रिगार्डिंग है वहाँ पे ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए और वहाँ पे वीडियोस को शेयर करिए, या फिर आप उस वीडियो को अच्छे से एसईओ करिए, यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, यानी कि अपने टैग सही से लगाइए। और अगर आपकी वो वीडियो रैंक कर गई तो आपके यूट्यूब सर्च से भी उस वीडियो पे व्यूज़ आएगा, ट्रैफिक आएगा। तो ऐसे में आपके चैनल पे व्यूज़ आना स्टार्ट हो जाएंगे, वॉच टाइम आना स्टार्ट हो जाएगा और आपका चैनल Grow होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं उम्मीद करता हूँ कि काफ़ी अच्छी जानकारी मैंने आपको बताई है और ये जानकारी आपको पसंद भी आई होगी। अगर आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए कि नए चैनल किस तरह से Grow किया जाता है, Subscriber कैसे गेन किया जाते हैं, तो मैं आगे आने वाली वीडियोस में एक अच्छा टॉपिक लेके आऊंगा। तो इसलिए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।